Welcome back three questions के सेकेंड पार्ट में। पहले पार्ट में हमने देखा था कि राजा को तीन क्वेश्चन के जवाब चा, चाहिए होता है और इसलिए राजा जंगल में चले जाते हैं क्योंकि उनको वो जो समन भेजते हैं सभी को, जिसमें सभी लोग आते हैं और बताते हैं कि जो तीन क्वेश्चन राजा के थे कि कोई काम करने का सटीक समय कौन सा होता है, किन लोगों की बात उन्हें सुनना चाहिए और सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या है जो उन्हें करना चाहिए। लेकिन उनकी जो डिफरेंट टाइप के जवाब आते हैं इसके वजह से वो बिल्कुल संतुष्ट नहीं होते और फिर वो ये फैसला करते हैं कि वो एक साधु से जाके मिलेंगे जो जंगल में रहता था, जो किसी बहुत बड़े इंसान से मीट नहीं करता था। तो राजा डिस्गाइज होके छत यानी कि वेश को बदल के वो साधारण इंसान की ओर तरह जाते हैं वो साधु के पास और अपने बॉडीगार्ड और अपने घोड़े को दूर में छोड़कर जब उसके पास जा, जाते हैं तो वो देखते हैं कि साधु मिट्टी खोद रहा है और फिर राजा वहाँ पर जाके वो अपने तीन सवाल पूछते हैं, लेकिन साधु बहुत थक चुका होता था वो काम करते करते, तो राजा उनके पास से वो स्पेड ले लेते हैं और वो खुद खोदने लगते हैं। और उसके बाद जब थोड़ी देर होने के बाद आप राजा जब पूछते हैं साधु से मेरे सवाल का जवाब दीजिए, तो साधु बोलते हैं कि आप रहने दीजिए, आप बहुत थक गए हैं, मुझे दीजिए काम करने के लिए। लेकिन राजा उनको देते नहीं और काम करते जाते हैं। इसके बाद सूरज डूबने का समय हो जाता है और राजा बोलते हैं कि मैं आपके पास तीन सवालों के जवाब जानने के लिए आया था, लेकिन अगर आपको नहीं बताना है तो मुझे बता दीजिए, मैं अपने घर वापस लौट जाऊंगा। और ठीक उसी समय वो साधु बोलता है कि देखिए कोई इंसान आ रहा है। अब उसके बाद The king turned round and saw a bearded man running towards them. His hands were pressed against his stomach. राजा देखते हैं कि एक ऐसा इंसान है जो दाढ़ी है जिसका, वो दौड़ते उन लोगों की तरफ आ रहा है, उसका हाथ जो है उसके पेट में है। From which blood was flowing, और जहाँ से खून निकल रहा है। When he reached the king, he fainted and fell to the ground. जब वो राजा के पास पहुंचते हैं तब वो अचेत हो जाते हैं और गिर जाते हैं ज़मीन पर। The king and the hermit, यानी कि राजा और वो साधु, removed the man's clothing and found a large wound in his stomach. वो, वो जो कपड़ा है उसको हटा देते हैं और वो देखते हैं कि बहुत गहरा चोट लगा है पेट में उस इंसान का। The king washed and covered it with handkerchief. तो राजा उसको धोकर रुमाल से उसको बांध देते हैं। But the blood would not stop flowing, लेकिन खून बहना बंद नहीं होता। The king redressed the wound until at last the bleeding stop, यानी कि राजा उसको फिर से रीड्रेस करते हैं उस चोट को और आखिरकार खून रुक जाता है। The man felt better and asked for something to drink. जो इंसान है वो थोड़ा सा अच्छा महसूस करता है और कुछ पीने के लिए मांगता है। The king brought fresh water and gave it to him. एकदम फ्रेश पानी जो है वो राजा उनको लाके देते हैं। By this time the sun had set and the air was cool. और तब तक सूरज डूब चुका होता है और हवा भी ठंडा हो चुका होता है। The king with the hermit's help carried the wounded man into the hut and laid him on the bed. और राजा उस साधु के मदद से उस इंसान को जो हट के हट के अंदर में हट के अंदर में उसको आ, लेके जाते हैं मतलब जो कुटीर होता है साधु को उसके अंदर में लेके जाते हैं उस इंजर्ड इंसान को laid him on the bed उनको बेड पे सुला देते हैं। The man closed his eyes and lay quiet और फिर वो आँख बंद करता है और सो जाता है चुपचाप। The king tired by his work and the work he had done he lay down on the floor राजा भी बहुत थक चुके थे क्योंकि राजा ने इससे पहले भी काम किया था मिट्टी खोदने का। तो फिर वो ज़मीन पे सो जाते हैं slept throughout the night और सब पूरा रात सोते हैं। When he awoke जब वो जागते हैं it was several minutes before he could remember where he was and who the strange bearded man lying on the bed was और उसके बाद राजा की जब नींद खुलती है तब उनको पता लगता है कि वो कहाँ पर हैं और वो बियर्डेड मैन जो दाढ़ी वाला इंसान है वो कौन है। तब forgive me said the bearded man in a weak voice when he saw that the king was awake. जब राजा जग गए हैं वो दाढ़ी वाला इंसान को पता लगता है तब वो राजा से माफ़ी माँगता है। राजा को बोलता है कि मुझे माफ़ कर दीजिए। I do not know you and have nothing to forgive for you said the king. राजा बोलते हैं कि मैं आपको जानता नहीं, तो अगर मैं आपको जानता नहीं तो माफ़ी करने का तो सवाल ही नहीं उठता, मैं आपको पहचानता ही नहीं। तब वो इंसान बोलता है you do not know me, आप मुझे नहीं जानते होंगे, बट I know you, लेकिन मैं आपको जानता हूँ। I am that enemy of yours who sought revenge on you. मैं आपका दुश्मन हूँ जो आपसे बदला लेना चाहता था। Because you put my brother to death and seized my property, क्योंकि आपने मेरे भाई को मार दिया और उसकी संपत्ति छीन ली। I knew, I knew you had gone alone to see that hermit. मैं जानता था कि आप अकेले साधु से मुलाकात करने के लिए आए हैं। I made up my mind to kill you on your way home. तो मैंने ये स्थिर कर लिया कि जब आप वापस लौटेंगे तब मैं आपको मार दूँगा। बट the day pass, लेकिन दिन निकल गया। You did not return, लेकिन आप वापस नहीं आए। So I left my hiding place, तो मैं छुपे हुए जगह से निकला। And I came upon your bodyguard, लेकिन आपके जो अंगरक्षक थे, बॉडीगार्ड थे, वो मुझे उन लोगों ने देख लिया और मुझे मैंने पहचान लिया और रिकॉग्नाइज्ड मी एंड वुंडेड मी, और उन्होंने मुझे ज़ख्मी कर दिया। आई एस्केप फ्रॉम हिम, और मैं उन लोगों से भाग के आ गया। And I should have died if you had not dressed my wounds, और मैं मर ही जाता अगर आप मेरी मरहम पट्टी नहीं करते। I wish to kill you, you have saved my life. देखिए मैं आपको मारना चाहता था और आपने ही मेरा जीवन बचाया। Now if I live I will serve you as your most faithful servant and will order my sons to do the same. Forgive me. अब मैं जब अगर जीऊँ तो मैं आपका सर्वेंट बन के रहूँगा, आपका नौकर बन के रहूँगा, आपका विश्वस्त नौकर बन के रहूँगा और मेरे बच्चों को भी बोलूँगा ऐसा करने के लिए मुझे माफ़ कर दीजिए। The king was very happy to have made peace with his enemy so easily and to have won him over a friend. राजा को बहुत अच्छा लगा कि सब कुछ शांति से निपट गया और वो जो दुश्मन था उसका उसका दोस्त बन जाता है। He not only forgave him but said that he would send his servants and his own doctor to look after him. और उसने सिर्फ राजा ने उनको माफ़ ही नहीं किया, बल्कि वो उसने कहा कि वो अपने सर्वेंट को उनके पास भेजेंगे और अपने डॉक्टर को उनको देखने के लिए भेजेंगे। He promised to give back the man his property और उन्होंने ये वादा किया कि आपकी जो संपत्ति है मैं आपको लौटा दूँगा। Leaving the wounded man the king went out of the hut and looked around for the hermit. Before going away, he wished once more to get the answers to his question. उसके बाद राजा उस कुटीर से वापस बाहर निकले और वो साधु को ढूँढने लगे क्योंकि उनको तीन सवाल के जवाब चाहिए थे। उसने सोचा कि जाने से पहले मैं पूछ ही लेता हूँ और एक बार ये सवाल। The hermit was on his knees and sowing seeds in the beds that had been dug the day before. तो उस समय वो साधु क्या कर रहा था, उससे पहले जो मिट्टी खोदा गया था वहाँ पर बीज डाल रहा था वो। The king went up to the hermit and said, for the last time I beg you to answer my questions, wise man. आखिरी बार मैं आपसे मेरे सवाल का जवाब मांग रहा हूँ। वाइज मैन मतलब साधु। तब वो साधु कहता है, you have already been answered, आपको तो जवाब मिल चुका है। Said the hermit still bending down on the ground and looking up at the king as he stood before him. राजा को देखते हुए ज़मीन पे झुक के बोलता है कि आपको तो आंसर मिल चुका है। तब राजा तो चौंक जाते हैं, how have I been answer, कैसे मुझे जवाब मिल गया? What do you mean, आप कहना क्या चाहते हैं? तब साधु कहते हैं, do you not see, replied the hermit, आपने देखा नहीं? If you had not pitied my weakness yesterday, अगर मैं कल कमज़ोर था, अगर आप मुझे उस समय करुणा नहीं करते, पिछले दिन मेरे ऊपर सिंपैथी नहीं दिखाते, तो had not dug this beds for me, आप ये मिट्टी को खोदते नहीं। You would have gone away, और अगर आप मिट्टी को खोदते नहीं तो आप यहाँ से चले जाते, और अगर आप यहाँ से चले जाते then the man would have attacked you and you have wished you had stayed with me, और तब वो इंसान आपको अटैक करता और आप यही सोचते हैं कि अगर मैं साधु के पास रह जाता तो कितना अच्छा होता। So the most important time was when you were digging the bed. तो सबसे इम्पोर्टेंट टाइम था जब आप उस मिट्टी को खोद रहे थे, and I was the most important man, और आप मेरे लिए खोद रहे थे, इसलिए सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति उस समय मैं था। And to do me good was your most important business, और मेरा भलाई करना आपका सबसे बड़ा काम था। Afterwards, when the man ran to us, the most important time was when you were caring for him. और दूसरी बात, जब वो इंसान दौड़ते हुए हमारे पास आया तो सबसे इम्पोर्टेंट काम ये था जब जो आप उनकी ख्याल रख दे, ख्याल रख रहे थे, उनका केयर कर रहे थे, वही सबसे महत्वपूर्ण समय था। Because if you had not dressed him his wounds, अगर आप उनकी मरहम पट्टी नहीं करते, वुड हैव डाइड, उनकी मौत हो जाती। Without having made peace with you, वो आपके साथ सुलह ना करते हुए उसकी मौत हो जाती। So he was the most important man, उस समय वो सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति था। And what you did for him was the most was your most important business और आपने जो उनके लिए किया या आप उनके लिए कर रहे थे, वही सबसे महत्वपूर्ण काम था। रिमेंबर then इसलिए याद रखना there is only one time that is important and the time is now अगर सबसे इंपॉर्टेंट टाइम कोई है इस समय, बच्चों ये मैं आपके लिए भी बोल रहा हूँ, अगर सबसे इंपॉर्टेंट टाइम कोई है तो वो है प्रेजेंट यानी कि वर्तमान जिसमें आप हो। It is the most important time because it's the only time we have any power to act ये सबसे महत्वपूर्ण टाइम इसलिए है क्योंकि इसी समय कुछ कर सकते हैं हम, हमारे हाथ में पावर जो गुजर चुका उसको भी हम बदल नहीं सकते और जो होने वाला है उन, उसके बारे में भी हमें नहीं पता। लेकिन इस समय हम कुछ कर सकते हैं क्योंकि ये हमारे हाथ में है। The most necessary person is the person you are with at a particular moment सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति वो है जिसके साथ आप इस समय हो, जो आपके सामने है, जिसके लिए आप कोई काम कर रहे हो, वही सबसे आपका इंपॉर्टेंट पर्सन होता है। पर no one knows what will happen in the future क्योंकि आपको पता नहीं कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। And whether we will meet anyone else क्योंकि इसके बाद हमें दूसरे व्यक्ति को साक्षात करने का मौका मिले या ना रहे, हम ज़िंदा रहे या ना रहे। The most important business is to do the person good और सबसे इंपॉर्टेंट काम है किसी भी इंसान का भला करना because we were sent into this world for that purpose क्योंकि हमें इस दुनिया में भेजा ही गया है इसी पर्पस से, इसी उद्देश्य से कि हम दूसरों का भला करें। यह कहानी लिखा गया है लियो टॉल्स्टॉय के द्वारा। तो ये कहानी यहीं पर खत्म होता है।